जैहिंद नमस्कार मैंके सिंगानिया आरा भीहार दोस्तों यह रिजनिंग का सेट होने वाला हैं 122 एंड 123 यह अंतिम सेट हैं फेज नंबर 6 का अब बस वनली एक फेज बचा हुआ है फेज नंबर 7 जो मैं बहुत जल्द आज या कल या परसों में इंड कर दूँगा दोस् हम बागोस में हम Prin 005 यहां पे कंप्लीट करने वाले हैं और सेट नंबर 122 में स्प्त-वन का और सेट नंबर 123 में स्प्त-व्यू का तो आइए आते हैं पहला प्रेसर्ण पर और इसके पर आप इह प्रहस्ण पुषा गया है non-verbal का प्रहस्ण है classification chapter का प्रहस्ण है बताना है कि इसमें कौन सा असंगत है ए फिगर में देखि यह इस प्रकार सुगा है देखि यहां पर यह जो चित्र है न यह चित्र देखो यह अपोजीट है देखिए यहाँ पर भी यह चित्र और यह चित्र अपोजिट है clear और देखो यह figure number C में यह चित्र और यह चित्र एकदम same direction में है लेकिन यहाँ पर देखो figure number D में तो यह चित्र और यह चित्र फिर यहाँ पर अपोजिट हो गया है तो confirm है कि इसका logic यानि कि यह option number 4 है राइट होगा अगला प्रस्ण है यह प्रस्ण है राइंकिंग चाप्टर का प्रस्ण है यहां पर कहा गया है कि पी क्यू आर एस्टी और यू मीत्र है ठीक है जो एक यह बी पीओ संस्थान में कार करते हैं अब देखी यहां पर क्या है कि पी जो है टी से ज़दा कमाता है देखी यह जो पी है यह टी से अधिक कमा रहा है क्लियर, R Q से ज़्यादा कमाता है, लेकिन U से कम, देखिए U से कम R कमाता है, लेकिन R जो है Q से अधिक कमाता है, एक तो यह हो गया, अगला है कि P Q जितना नहीं कमाता है, इसका मतलब यह है कि जो P है Q से कम कमाता है, लेकिन A से ज़्यादा कमाता है, तो यह इस परकार से हो ग और उसके बाद P हो गया और फिर यहां पर S हो गया अब यह तीनों को मुझे यहां पर अटेज करना है देखिए अटेज करने पर यह इस प्रकार से बनेगा U, R और देखिए यहां पर Q होगा और फिर यहां पर P और फिर यहां पर S होगा लेकिन यहां पर इसको देखिए मैं अटेज में करता हूँ कि जो P है वहाँ T से ज़्यादा कमाता है तो देखी वैसे condition में T यहाँ पर भी आ सकता है या T यहाँ पर भी आ सकता है क्योंकि A और T में कौन अधिक कमाता है यह fix नहीं है अब देखी यहाँ पर प्रस्ण क्या पुछा गया है कि 6 मित्रों में से कौन सबसे ज़्यादा कमाता है तो fix है कि U कमाता है सबसे अधिक तो U हो गया answer और option number यहाँ पर 1 जाने वाला है देखी ऐसा प्रस्ण बहुत easy होता है और बहुत बच्चे ऐसे प्रस्ण को solve कर दते है अगला प्रस्ण अगला प्रस्ण क्लासिफिकेशन का यह wine है, car है, motorcycle, bus है easy प्रस्ण है यह, तो यहाँ पर बिशम होगा motorcycle ठेक है न, अगला प्रस्ण अगला प्रस्ण पुछा गया है, बलड है, relation का प्रस्ण है हीरदे जो है, फेफडे की पुत्री है देखी यहाँ पर हो गया फेफड़ा फेफडी की पुत्री कौन है, हीरदे है यह पुत्री हो गई, इसके अतरीक ते हैं, उसका एकलोता, सोहोधर एक भाई है देखी हीरदे का एक भाई है, जिसका नाम क्या है, गुर्दा है देखो यह गुर्दा हो गया, और यह भाई है, हीरदे का, तो यह मेल हो गया आच्छे परकर से उसके बाद पेट पेफड़ा का पती है तो यह यहाँ पर फीमेल और इसका पती पेट हो गया पेट इहां पर हो गया मिल हो गया नेस्ट पॉइंट है आख और हिर्दय पती-पतनी है दिखिए हिर्दय का साधी हुआ है आख के साध तो आख हो गया इसमें पती हो गया ठीक है अगनासे गुर्दे का मामा है तो इसका मतलब यह हुगा कि फेफड़ा का भाई अगनासे यह भाई हो गया अब देखिए यहाँ परस में पुछा गया है अगनासे का फेफड़े से क्या सबंद है तो भाई यह क्या बोलेगा इसको क्या बोलेगि इसको ये इसको भाई बोलेगी देख़े भाई दिया गया है prevention नमबर यहाँ पर D में बहुत easy प्रष्ण हो गया देख़ो इस प्रष्ण को complex किया गया है नाम का धर के फेप्रा हिरत एगनास है ठीक है ना अगला प्रष्ण अगला प्रश्ण पुछा गया है वेन डिग्राम चाप्टर से प्रश्ण है देखे यहाँ पर मुझे फाइंड करना है कि कितनी लड़किया के पास अत्रीक्त सौट अस्कॉर्फ और पैजामे है अब देखो भाई यहाँ पर अत्रीक्त सोट का डिग्राम यह सर्कील है अस्कॉर्फ का डिग्राम यह हो गया आयत उसके बाद पैजामे का डिग्राम सेष्ट भूज है इस प्रकार से हम यह फाइंड करना है अब देखो यह तीनों में कौन सा जो भाई है वह घीरा हुआ है तीनों से सरकिल से भी सश्ट भूश से भी और आयत से भी तो देखिए यहां पर यहीं भाग है न जी यहीं भाग तो घीरा हुआ है यानि कि 7 एंसर हो जाएगा देखिए 7 दिया गया है अपसर नमबर यहां पर C में है अगला प्रस्न पुछा गया है कोडिंग का और देखिए जब भी इस प्रकार का प्रस्न आए तो आप ऐसे प्रस्न को सिकंडों में आप कर सकते सिकंडों में नो पिन नो कॉपी देखो भाई यहां पर सबसे पहले आपको आना होता है यहां पर और इसका पकड़ी यह लोजिक के इसमें किस परकार का लोजिक अपलाई किया गया है देखिए R को लिखा गया है R 1-T को U 1 पलस A को Z 1 माइनस T को U 1 पलस तो यहाँ पे 1 माइनस है और 1 पलस का logic apply है अब आप यहाँ पे देखिए कि कीस code में इस सब्द से यहीं logic के apply किया गया है देखिए यहाँ पर A लगके 1 माइनस O M 2 माइनस देखो भाई इसमें तो नहीं है अब आना कूट भासा 2 में L M 1 पलस भाई इसमें भी नहीं है L K 1 माइनस O P 1 पलस देखो भाई यहीं इसी में यहीं logic यहाँ पे apply हैं तो confirm है कि कूट भासा 3 यहाँ पे answer होने वाला है देखिए कूट भासा 3 दिया गया है option number यहाँ पे फोर में तो actually ऐसा प्रस्न बहुत इजी होता है बस आपको दिमाग का इसमें यूज करना है ठेक है ना आप बीना पीन लगाए और बीना कॉपी का आप ऐसे प्रस्न को solve कर सकते हैं सिक्रेंडो में अगला प्रस्न अगला प्रस्न पुछा गया है कथन और धारना का प्रस्न है कथन यहाँ पर है कि सरकार ने सहर के सभी नीजी के लोजों को यह निर्देश दिये हैं कि वे कम से कम अगले तीन बरसों तक बरतमान सुल्क में कोई ब्रीधी न करे अब देखी यहाँ पर यह धारनाय है यानि कि यह जबसम है यानि कि पॉस्बिलिटी नमबर वन है कि नीजी कॉलेज के अधिकारी सायद सरकार के निर्देशों का पालन न करें क्योंकि वे सरकारी नीधियों पर निर्भर नहीं है देखी दोस्त यह जो लाइन है पॉस्बिलिटी का यह जो लाइन है यह लाइन कर्थन का बिरोध कर रहा है यानि कि यह बिरोधा भास है अर्थात मैं इसको कर सकता हूँ कि यह इन्भैलेड है दोस्त जदी पॉस्बिलिटी कर्थन का बिरोधा भास करता हो यानि को बिरोध करता हो अर्था तो इन्भैलेड हो अर्था तो अपोजिट हो तो देखी वैसा possibility हमेशा wrong होता है मैं आपसे हमेशा बोलता हूँ ठीक है ना तो देखी इसलिए यह क्या हो गया यहाँ पर wrong हो गया नमबर टू देखी यहाँ पर सहर के नीजी कलेजों में पढ़ने वाले छात्रों के माता पिता फिर भी आदिक सूल के देने के लिए उत्सुक हो सकते हैं अब देखो भाई यह जो है यह भी लाइन है कथन से कोई linker नहीं है यानि कि यहाँ का ब्रिधा भास तो नहीं है लेकिन कोई यह invalid यहाँ पर लाइन है इसलिए यह भी यहाँ पर रॉंग हो गया ठीक है यानि कि यहाँ पर दोनों पॉस्बिलीटी यहाँ पर रॉंग है नंबर वन भी और नंबर टू भी तो देखो वह इसका जो उतर होने वाला है वह नाइदर नाइदर नौर होगा यानि कि आप्स तो कॉफी आएगा पे के अंदर और फल हो जाएगा साइड में यानि कि इस परकार से बनेगा और यह डिया गया है अप्स नंबर यहाँ पर टू में अगला प्रस्न है अगला प्रस्न पुछा गया है mathematical operation का प्रस्न है यहाँ पर 13 minus minus का अर्थ गुना हो गया दू गुना का जोड़ चार डिवाइड का अर्थ माइनस 9 और प्लस का अर्थ डिवाइड यहाँ पर 3 हो गया है इसी को हल करना है यह कटा 60 यहाँ पर 3 और फिर यह 26 हो गया देखिए चार में से 3 गया यहाँ पर 1 आ गया पलस का तो 26 एक 27, 27 answer option number 3 जाएगा अगला प्रस्त देखो वाई अगला प्रस्त ने एक बर फिर से हाँ पर आ गया है coding का तो बस जब भी ऐसा प्रस्त ना था आपको सिधे आना है यहाँ पर अब देखो इसको इस प्रकार से लिखा गया है कौन सा logic यहाँ पर प्लाई है देखो यहाँ पर फोर माईनस यहाँ पर हो गया है तो यहाँ पर जो logic है ना देखिए 1 पलाई टू माईनस 3 पलाई फोर माईनस मतलब इसी प्रकार से आगे बढ़े गया अब देखो कि यहीं logic के किस कुट भासा में है इस सब्द से देखिए कुट भासा 1 में R S 1 पलाई E G देखिए यहाँ पर तो 2 पलाई हुआ है टेक है ना लेकिन हमें क्या चाहिए 2 माईनस चाहिए तो यह तो नहीं होगा कुट भासा 2 में आना R S 1 पलाई E C 2 माईनस देखिए A से भी 3 पलाई हो गया है अब फिर देखो यहाँ पर यह E A देखिए दोस्ती यहाँ पर यह 4 मरस हो गया है तो कनफर्म है कि कुट भासा 2 में ही न यह लोजिक अपलाई किया गया है तो इसलिए कुट भासा 2 यहाँ पर एंसर हो जाएगा देखते हैं option में तो option number one जाएगा, बहुत easy प्रस्ण होता है, लेकिन starting में जदी आप ऐसे प्रस्ण को देखेंगे, तो भाई आपसे ऐसा प्रस्ण solve नहीं हो पाएगा, अफ़ जाएगे, ठीक है न, अगला प्रस्ण, देखिए अगला प्रस्ण पुछा गया हैं ये, missing number का प्रस्ण देखो, यहाँपे कहा गया हैं न, कि प्रतेक पंक्ती में दी गई संख्याओ के बीच एक समान सम्बंध हैं, देखो ये a पंक्ती हैं, b पंक्ती हैं, c पंक्ती हैं, देखो ये प्रतेक पंक्ती में न, जो संख्या गीभेन है इन संख्याओं के बीचे एक समान पेटारन है अब इसमें भी और इसमें भी ठीक है देखना यहाँ पर कीस परकार का पेटारन है देखो तीनों पंक्ती का अलग अलग पेटारन यहाँ पर होगा लेकिन तीनो संख्याओं में सेम सेम होगा तेक आना अब देखना यहाँ पर यह देखिए यह तो यहाँ पर चोदा है और यहां पर 49 है और यहाँ पर 25 है देखिए 14,3 24 है और माइनस 3 यहाँ पर 49 हो गया थेक है? उसी परकार से चोदा दूनीके 28 है अब मैं देखो मैनस तिर यहां पर की यह तो यहां पर 25 हो गया किलियर तो देखो इन संख्याओं के बेचे इस परकार का समानता है यहां पर अब मैं देखता हूँ देखिए यहां पर यह यह बी वाला में देखिए बी वाला में क्या है यहां पर अठारा है एकावन है यहाँ पे वाट देखिए अठारा है एकावन और यहाँ पे वाट तो वाट के असान तो मैं क्या रखों देखिए यह जब अठारा है तो देखिए अठारा तीया चौवन होता है देखिए चोवन में थिरी मैनस करेंगे तो यहां पर एक आवन आ गया उसी परकार से 18 दुनी का 36 होता है और 36 में 3 मैनस करने पर देखिए वाट करसान पर 33 आएगा यानि कि 33 यहां पर राइट एंसर हो जाएगा यह दिया गया है और देखिए यह दिया गया है अफ्सान नंबर यहां पर डी में तो वाट करसान पर 33 आने वाला है बहुत ही easy परस्न है अगला परस्न देखिए का अगला परस्न पुछा गया है यह alphabet chapter का परस्न है बर्माला का कौन सा अक्षर है H से उतनी ही दूरी पर एस्तित है जितनी दूरी पर N से U है देखी यहाँ पर यह N है और यह U है तो N U का distance क्या है N होता है 14 पर और U होता है 21 पर तो distance हो गया पलस 7 का clear? तो भाई उसी परकार से H में हमें यहाँ पर पलस 7 आड़ करना पड़ेगा तो 8 साथ 15 यानि कि 15 पर O होगा और O N सवर और यह दिया गया है अपसन नमबर यहाँ पर फोर में बहुत एजी परस्न है अगला परस्न अगला परस्न पुछा गया है यह classification का देखिए यहाँ पर M L 1 मैनस आदेखो यहाँ पर यह P O है यहाँ पर भी 1 मैनस हुआ है O N यहाँ पर 1 मैनस आदेखो R P यहाँ पर 2 मैनस हो गया है ठीक है S R 1 मैनस आदेखो B T यहाँ पर भी 2 मैनस हो गया है H G 1 मैनस आदेखो K I यहाँ पर भी 2 मैनस हो गया है तो confirm है जी कि इसका logic इसका logic इसका logic सेम है लेकिन इसका अलग हो गया तो यहीं यहाँ पर भी सम हो गया क्या अगला प्रस्न अगला प्रस्न पुछा गया है यह भी blood relation का प्रस्न है देखिएगा तीन भाईया A, B, C की एक बुवा D है अब देखो यहाँ पर तीन भाई है A, B, C यह तीनों भाई है इनकी जो बुवा है वह डी है तो मैं मानता हूँ कि इनके जो पापा है यहाँ है और पापा की जो बहन है वह डी है क्लियर D का भाई E है अब देखो यहाँ पर confirm नहीं है दोस्त जदी यहाँ पर कहता कि D का एकलोता भाई E है तो देखो यहाँ A का B का C का पापा होते है लेकिन यहाँ पर कहा गया है D का भाई E है तो इसलिए देखो A, B, C का E पापा भी हो सकते है या चाचा भी हो सकते हैं confirm इसलिए मैं इसको मानता हूँ देखे कि यहाँ चाचा ही है क्योंकि देखी यहाँ पर एकलोता कहता तो तब ही यह पापा होता लेकिन यहाँ पर एकलोता नहीं कहा गया है इसलिए यह चाचा ही हों गया अब आ गया आना E, F से बिवाहित हैं देखो E का साधी हुआ है F से तो F हो गई A, B, C का चाची हो गई कि लिए रहे एप का एकलोता सोहोदर एक है और विवाहित भाई है देखी एप का एक भाई है कौन? G एप का भाई यहाँ पर एग जी हो गया अगला है पॉइंट देखिए H G का एकलोता भाजा है H तो इसका मतलब यह हुआ कि देखिए E का E का क्या लड़का है कौन? H है देखिए कनफर्म हो गया ना अब देखो यहाँ पर प्रेस्ट में क्या पुछा गया है कि E का E से कैसे बंद है यहाँ जो A है वह E को क्या कहेगा कनफर्म है कि चाचा कहेगा मैं आपसे पाले ही कहा था कि यह भी चाचा ही कहेगा ठीक है ना? तो एक पॉइंट आप असपर्ष रखिए कि जदी एकलावता कहेगा तो देखो भाई तब भी यहाँ पर पापा होंगे अन्नत्य आपको चाचा पहले ही मार्दा ना है इसका उत्तर ठीक है? देखिए इसका उत्तर होने वाला है अप्सान नमपर यहाँ पर यहाँ पर यह में है अगला प्रस्ण अगला प्रस्ण देखिए पुझा गया है यह कतन और धारना का प्रस्ण है देखिए कतन यहाँ पर दिया गया है कि धूम्रपान सवास्त के लिए हनिकारक है यह चेतावनी सिगरेट के पैकटों पर छपी होती है देखे इस परकार का प्रशनेकदम सेम लांग्वेज का बहुत सिप्टों में पुछा गया है यह एक परकार का चेतावनी है कि जो धुम्रपान है स्वास्त के लिए हनिकारक है अब यहाँ पर दिया गया है पॉस्बिलिटी लोग सिगरेट के पैकटों पर छपी हुई समागरी को पढ़ते है बिल्कुल भाई उसको पढ़ते है ठेक है न लेकिन भाले उसको फॉलो नहीं करते है लेकिन भाई उसको पढ़ते है कि इसलिए हनिकारक होता है पर सई हो गया कोई दिकत नहीं अब देखिए नंबर टू लोगे चेतावनी पर ध्यान देते हैं बिल्कुल भी ध्यान देते हैं तो यह भी यहां पर सई हैं तो यह दोनों यहां पर सई हैं तो इसका उत्तर होगा आपसा नंबर यहां पर थीरी अगला प्रस्ण अगला प्रस्ण पुछा गया है ये ranking का easy प्रस्ण है देखिए सुबा के सभा के दौरान बचो की एक पंक्ती में राहुल दोनों सिरों से शुलावे अस्थान पर है तो पंक्ती में कुल कितने बच्चे हैं हमें यह find करना है देखिए यहाँ पर देखिए जब भी एक परसन का दोनों और से अस्थान दिया होना left right से या top bottom से तो देखिए वैसे condition में t बराबर मतलब total find करने के लिए left plus right minus one होता है या t बराबर top plus bottom minus one होता है तो बस यहीं कंसेप्ट होता है इस कंसेप्ट के माध्यम से आप ऐसे प्रसन को बुणा बुणा करवा सकते हैं अब देखो यहाँ पर तो यह सुल्ला है तो सुल्ला सुला 32 हुआ 32 में से वन घटा यानि कि 31 इसका एंसर हो जाएगा आपसा नमबर यहाँ पर बन जाएगा अगला प्रसन पुछा गया है यह सीरीज का प्रसन है नौन भरफल का देखिए यहाँ पर क्या किया गया है देखो इसको घुमाया गया है एंटी क्लोकवाइज में देखो इसको एक बार घुमाया गया कितने बार एक बार अब देखिए इसको घुमाया गया एंटी होगा और फिर से किन बार तो देखो यह ऐसे हो जाएगा अब उसके बाद को कि इसको फिर देखिए कि एंटी क्लोक वाइज में एक बर गुमाएं गया तो देखो कंफर्म है भाई कि मुझे इसको एंटी क्लोक वाइज में ही मुझे यहां पर दो बार घुमाना पड़ेगा आप देखो एक बार जो हम घुमाएंगे तो यह ऐसे आएगा आएगा और फिर जब मैं अगले बार में घुमाओंगा तो वह भाई ऐसे आएगा मतलब यहीं फीगर यहां पे फिलब होगा तो इस परकार का फीगर बनने वाला है देखते हैं अफसन में देखिएगा इस परक बेट चाप्टर का प्रस्ण है देखिए बर माला के दाएं सीयरे से अठ्रहवा अक्षर यानि कि राइट से अठ्रहवा दाएं और से सत्वा इनमें से कौन है देखिए Android अक्षर के दाएं और से सत्वा यनिकि फिर right से सतवा देखो right to right ये घटा है तो dेखो 18 में से 7 घटा तो देखो यहाँ पे 11 आ गया यनिकि right से अगरहवा देखे right से اगरहवा क्या होता है P होता है तो P यहाँ पे इंसर हो जायगा भी कहे हैं आप ऐसे find कर सकते है एया राइट से जब यह एक रहावा अक्षर है तो भाई लेप्ट से क्या होगा लेप्ट से सुलावा होगा तो लेप्ट से सुलावा पे क्या होता है पी होता है तो आप ऐसे भी अब निकाल सकते हैं देखिए पी दिया गया है आपसा नमबर यहाँ पे डी में अगला प्रस्न अ पांच दोस्त हो गया सबका जो फेस हैं वह उत्तर की ओर है एक देवार पर टेक लेकर बैठे हो गया है अब देखिए जब फेस होता है उत्तर की ओर तो इधर होता है लेप्ट और इधर होता है राइट उसके बाद देखिए राम जो है राज के दाएं और दूसरे अस्तान पर बैठा है मालो की यहाँ पर राज है तो राज के दाएं पहला दूसरा मालो की भाई यहाँ पर राम है कर्मफा जो किसी भी सीरे पर नहीं बैठा है जो मतलब क्या राज जो राज है वो किसी भी सीरा पर नहीं बैटाएं के लिए राम और रहीम, दोनों सिरे पर बैठे हैं अब अब देखो बहुँ अब तो इहर होगा तो एख पर्सन। Top 12 इन उम्हार यह पाचबा चया पर यहान पर रहीम हो जाएगा रहीम हो जाएगा राहुल राम के बगल में नहीं बैटा है यानि कि यहां पर राहुल नहीं होगा तो राहुल यहां पर हो जाएगा राहुल अब एक बच्चा बच्चा वाया कौन रौकी देखिए रौकी यहां पर हो जाएगा रौकी यहां पर हो जाएगा इस पर करस्थ हो गया अब यहाँ पे प्रस्ण पुछा गया है कि रौकी के बाई और तीसरे अस्थान पे कौन बैठा है देखो भाई यहाँ पे रौकी है इसके बाई और ठोड अस्थान पे तो पहला दूसरा तीसरा पे रहीम बैठा है रहीम इजी प्रस्ण हो गया अप्सन नंबर वन साई है अगला प्रस्न देखिएगा अगला प्रस्न ये पुछा गया है नंबर सेज के प्रस्न है लेकिन यहाँ पर देखिए मिश्टिक यहाँ पर किया गया है बोर्ड के और से यहाँ पर 708 नहीं होगा यहाँ पर होगा 728 होगा टेक है न एक के अस्थान पर दो होगा अब भै कैसे देखना देखिए यहाँ पर न क्या है जीरो है 26 और 124 है और 1728 पैटर्न इस प्रकार से बन रहा है यह जीरो है तो एक का क्यू माइनस वन जीरो हो गया 26 है 3 का क्यू 27 माइनस 1 26 हो गया 124 है तो 5 का क्यू माइनस 1 124 हो गया देखिए 1 ठीरी और यहाँ पर 5 है तो कन्फर्म है कि यहाँ पर वाट निकालने के लिए यहाँ पर 7 होगा देखिए 7 का Q-1 करेंगे तो 342 आएगा और देखिए यह दिया गया है option number यहाँ पर 4 में अब देखिए आगे इसी pattern से यहाँ पर 9 का Q होगा तो यहाँ पर 728 आएगा लेकिन board के और से यहाँ पर दिया गया है 718 जो missing है clear अगला प्रस्न अगला प्रस्न पुछा गया है band diagram का देखिए यहाँ पर यह पक्छी है कववा और कट फोडवा देखिए कट फोडवा यह भी एक परकार का पक्छी ही होता है तो यहाँ पर यह पक्छी के अंदर कववा भी आएगा और यह कट फोडवा भी आएगा यानि कि इस परकार का बनेगा diagram और यह दिया गया है option number यहाँ पर 2 में अगला प्रस्न है अगला प्रस्न कोडिंग के प्रस्न है बच्चावला प्रस्न है BA-1 RQ-1 AZ देखो यहाँ पर अल लेटर में तो 1-A हो गया 1-D 1-Z और 1-M हो गया तो ADZM option number 1 जाएगा इजी प्रस्न है अगला प्रस्न है अगला प्रस्न पुछा गया है इनलोजी का प्रस्न है देखिए चीप है और यहाँ पे restaurant है तो चीप का सबंद restaurant से है तो देखिए इसी प्रकार से यहाँ पे हो जाएगा तो रोगिस्ट का सबंद फर्मेंसी से हो जाएगा तो यह यहाँ पर यह इजी प्रस्न यह भी यहाँ पर है अगला प्रस्न देखिए अगला प्रस्न पर पुछा गया है यह इनलोजी का एक बार फिर से अगला प्रेस देखी ये हमार यहाँ पर ये सेट नमबर एक सो 22 यहाँ पर इंड हो गया है अब मैं आता हूं सेट नमबर एक सो 213 और ये सिफ्ट जो है शेक्न का है आठ अपरेल का निखी पहला प्रेस यहाँ पर आ गया है देखिए कथन दिया गया है यहाँ पर कि बर्स के अरंभ में देश X ने देश Y के साथ जूद सुरू किया देखिए कथन नमबर बन में कहा गया न कि बर्स के अरंभ में देश X ने देश Y के साथ जूद सुरू किया ठीक है कथन नमबर टू में कहा गया है कि बर्स भर देश वाई के बहुत से सैनिकों ने जान गवाई अब देखी आपको हलका से यहाँ पर ध्यान देना है आपसन पर देखी आपसन यहाँ पर दिया गया है रीजन एंड इफिक्ट वाला अब देखो यहाँ पर कनफर्म है कि मैं जैसे ही मैं यह दोनों कथन को मैं पढ़ा तो देखी कनफर्म है कि कथन नमबर जो वन है यह ततकाली के रीजन है और इसका इफिक्ट क्या है कथन नमबर टू है अब देखो भाई बर्स के अरम में जैसे ही एक से देश ने देश वाई से जूद सुरू किया तो भाई क्या हुआ कि बर्स भर देश वाई की बहुत से सैनिक ने जान गवाई तो यहां से confirm है 100% यहां से fix है कि कथन 1 जो है वह ततकालिक region है और जिससे क्या हुआ कि काथन 2 यह effect हो गया eigentlich अब देखिए यहां पर Option में क्या दिया गया है यह Option नहीं होगा और यह भी Option यहां पर नहीं होगा यहां पर Option थान 3 भी यहां पर नहीं होगा देखिए Deutschen फोर यहां पर होगा कर्थान टू परभाव हैं और कर्थान जो वन है इसका तत्कालिक और परमूख रीजन है कि लिए अगला प्रस्ण कि अगला प्रस्ण पुछा क्या है देखेए मीसिंग नंबर का प्रस्ण है देखो यहां पर भाई यह तो पंच भूझ है और यह चत्र भूझ है 15 के 20 आप 1 पलस कर देते हैं पे कईस हो गया इसी परकार से यह सष्ट भूझ और यहां पर आ गया चत्र भूझ तो देखिए चोचऊँ के 24 आप पलस 1 कर दे यहां पर 25 हो गया इसी परकार से यह तो भाई तिरभूज है और यह पंच भूज है तो पंच्तियाई पंदरा वन प्लस यहाँ पे 16 हो गया तो फाइनल इसी परकार से देखिए यह यहाँ पे चत्रभूज है यहाँ पे तिरभूज है तो चत्तियाई बारा वन प्लस यहाँ पे 13 हो गया तो 13 इंसर होगा आप सा नमबर यहां पर बन जाएगा अगला प्रस्न अगला प्रस्न पुछा के ने देखिए से सीरीज का प्रस्न देखिए यहां पर क्या किया गया है चे ओ फोर पलस ओ एस फोर पलस देखिए एस डाबलू फोर पलस और डाबलू ए फोर पलस अब देखो ए और यहाँ पर वाट है तो फिर यहाँ पर मुझे फोर पलस करना पड़ेगा तो यहाँ पर होगा यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर हो जाएगा अब उसके बाद देखिए 11, 15 4 पलस 4 पलस 29, 23, 4 पलस और देखिए 23 और यहाँ पर एक है अब देखो एक मतलब यहाँ पर क्या होता है जानते हो एक मतलब यहाँ पर यह 27 है ठीक है ना इसको एक को आपको 27 मानना है देखो तो 23, 4 क्या हो गया 27 हो गया अब देखो उसके बाद यहाँ पर 27 में जब मैं यहाँ पर मैं 4 में पलस करूँगा तो दोस्त देखिए 31 आएगा देखिए 31 को 5 भी कहते हैं 31 पर E होता है और E 5 पर भी होता है तो confirm है कि 31 को भाई 5 कहते हैं तो इसलिए 5 बटा में E हो जाएगा clear देखिए यहाँ दिया गया है option number यहाँ पर 4 में अगला प्रस्न अगला प्रस्न पुछा गया है mathematical operation का यहाँ पर 48 B B का जोड 24 और यहाँ पर C है तो C क्या है जी? divide हो गया उसके बाद 12 है उसके बाद D D का गुना और फिर 3 D A घटाओ यहाँ पर 4 हो गया है देखिए यह हो गया दो बार में और यह तिन्दूनी के 6 हो गया 6 में से 4 गया यहाँ पर 2 आ गया और 42 पचास हो गया option number यहाँ पर बन जाएगा अगला प्रस्न अगला प्रस्न पुछा गया है यह missing number का प्रस्न देखिए यहाँ पर क्या किया गया है देखिए यहाँ पर यह चार है और यहाँ पर 2 है देखो 4,2 पहले आपको add करना है तो 4,2,6 हो गया आदेखो 6 और 9 को आपको add करना है इसका मतलब यह हुआ दोस देखिए कि यह आपको यह पूरा आपको add करना है 4,2,6,9,6,15 हो गया ठीक है नब देखिए तो 15 में आपको सीध है 3 से divide करना देखिए तो यहाँ पी पांच आ गया कनफेर उसी परकार से देखिए यहाँ पे फायनल इसस्ट जो तीस हो गया तो तेसएक है चवबीस हो गया देखिए देखिए दिए फिम्समतीन से भाग के तो यहाँ पे आठ आ अगया है उस्ट tub 2019 यह 5, 9, 9, 5, 14, 14, 14, 18, 18 में 3 से भाकिया तो यहां पर 6 आगया यानि कि वाट के अस्थान पर 6 आएगा और 6 एंसवर होगा और देखिए 6 दिया गया है अपसन नमबर यहां पर 1 में अगला प्रस्ण अगला प्रस्ण देखिए पुछा गया है यह कथन आइंड यह पॉस्बिलिटी का प्रस्ण है देखिए कथन दिया गया है कि विकान्स आज अपने गणीत के सवालों को हल नहीं कर सकता क्योंकि गवासकर अस्कूल में अनुपस्थित है तो यह हो गया एस्टेटिमेंट है अब देखो भाई यहां पर पॉस्बिलिटी देखिए पॉस्बिलिटी वहीं सही होता है जो पॉस्बिलिटी कथन में नहीं तो हो या कथन की एकोडिंग गीविन हो अब देखिए एल नमबर समानता है बिकान से अपने गवासकर अस्कूल में अनुपस्थित है दो को इसका मतलब यह हुआ कि जो बिकान से है वह है गवासकर पर ही वह डिपेंड है वह खुद से सवाल को हल नहीं कर सकता है इसलिए देखो यह जो लाइन है यह लाइन कथन में में नहीं है और नहीं इस लाइन को कथन की एकोडिंग कहा भी जा सकता है इसलिए यह यहाँ पर रोंग हो गया किलियर नंबर टू देखिएगा समानत हैं गवासकर गणित के सवालों को हल करने में विकांस की मदद करता हैं बिल्कुल सही हैं तो केवल धार्णा जो है यहां पर यह एम सही हैं देखते हैं अप्सन को अप्सन नंबर यहां पर फोर जाएगा अगला प्रस्ण अगला प्रस्ण देखिए यहां पर पूछा गया है यह नंबर सिरीज और आलफा बेट सिरीज का यह मिक्स प्रस्ण है एकस टी माइनस फोर माइनस फोर माइनस फोर माइनस फोर तो माइनस फोर की यहां पर डी आ गया उसके बाद देखिएगा आगे नेस्ट पॉइंट नब 45 प्लस हो गया और फिर यहां पर 45 प्लस किये तो देखो यहां पर 135 आ गया confirm उसके बाद next point dh 4 प्लस 4 प्लस 4 प्लस 4 प्लस 4 प्लस किये तो x d135 x इसी प्रस्न है आपसे नमबर यहां पर बन जाएगा अगला प्रस्न अगला प्रस्न है पुछा गया है देखिए alphabet chapter का प्रस्न है जदी अंग्रियजी बढ़माला के 22 से दाई की और हर तिसरा अक्षर हटा दिया जाता है तो प्राप्त नई सिरिंखला में दाई और से बरहवा अक्षर कौन सा होगा देखिए मानिए कि यह हमारा बढ़माला है A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, A, S, T, U, B, W, X, Y, Z हो गया अब देखिए यहां पर क्या किया गया है कि बाएं से दाई और हर तिसरा अक्षर काटके हटा दिया गया C उसके बाद देखिए A उसके बाद I उसके बाद L उसके बाद O हट गया और फिर उसके बाद देखिए R हट गया और फिर u और फिर यहां पर x मतलब इस प्रकार सी हट गया अब यहां पर पुछा गया है कि दाई और से बरहावा अक्सर कौन है देखिए तो एक, दो, तीन, चार, पान, छो, सत, आठ, नो, दस, 11, 12 क्या रहा है जे आ रहा है तो j यहांपे हो गया, इसका answer, देखिए जे दिया गया है आपसर नंबर यहांपे 3 में अगला प्रस्न अगला प्रस्न दखिए पुछा गया है यह classification का देखो यहांपर यह BD 2 पलस 2 यहांपर भी है 2 पलस 2 पलस 1 पलस अगला पर यहांपर 2 है टू पलस टू पलस तो यहाँ पर यह भी सम हो गया अगला प्रस्ण अगला प्रस्ण एक बर फिर से क्लासिफिकेशन का देखें यहाँ पर यह देखो यहाँ पर यह डाबलू जेड तीन पलस है देखें एच जे टू पलस है डी जी तीन पलस है देखें QT यहाँ पर भी 3 प्लस है तो यह भी समीहां पर हो गया यह भी जी प्रस्न है अगला प्रस्न अगला प्रस्न पुछा गया है यह 20 ग्राम का प्रस्न है रखत कंकाल हड़ी है तो देखो यह जो हड़ी है यह कंकाल के अंदर आएगा और रखत यहां पर अलग होगा मतलब इस पर करकर बनेगा डाइगराम देखते हैं अपसं तो अपसं नमबर यहां पर फोर राइट होगा अगला परस्न जी अगला परस्न ये हैं और ये भी इजी ही परस्न है एक का स्क्वाइर, टू का स्क्वाइर, थिरी का, चार का, पांच का, छे का, साथ का, आठ का तो यहाँ पे नाइन का स्क्वाइर, एक आसी, आपसा नमबर वन राइट अगला प्रस्न अगला प्रस्न पुछा गया है, बलर्ड, रिलेशन का प्रस्न देखिए गजो उमरा की माता है यहाँ पर उमरा है और इसकी जो माता है वह गजो है मुनी सुमो यह लिंकेट लैन नहीं है सहीर ही फजान यह भी लिंकेट लैन नहीं है मुनी ही फजान की बुगा और उमरा की मौसी देखे और मतलब क्या मूनी जो मूनी है नँवा उमरा की मौसी है तो इसका मतलब यह हुआ कि गोजो की बहन कौन है मूनी है मूनी हो गई ठीक है और मूनी ही फजान की बुगा तो देखो यहाँ पे कंफर्म यह है कि देखिए मुनी का एक भाई है और भाई का लड़का या लड़की कौन है हीफजान है तभी न भाई हीफजान मुनी को बुगा का पाएगी या कहेगा क्या अब देखिए उसके बाद मुनी सुमो की माता है मुनी जो है सुमो की माता है देखिए जो यह जो मुन्नी है यह सुमो की माता है तो मुन्नी की लड़का यह लड़की कौन हो गई सुमो हो गई उसके बाद सहीद ही जान के पिता है देखो ही जान के पिता यहाँ पर यह सहीद हो गया इस परकार से अब देखे यहाँ पर प्रस्ण क्या पुछा गया है गजो का सहीद से क्या सबंद है देखो भाई गजो यहाँ पर है और सहीद यहाँ पर है तो यह जो सहीद है गजो को क्या कहेगा बहन कहेगा किलियर है बहन देखे बहन दिया गया है अपसा नमबर यह पे 1 में अगला प्रस्ण अगला प्रस्ण पुछा गया है मीशिध नमबर का प्रस्ण देखे यहां पर यह है यह भी veto है नेहिए पांच का इसक्वार 25 हो गया नौ का 81 और साथ का उन्चा तो छे का क्या होगा 36, 11, आपसा नमबर यहाँ पर C, राइट अगला प्रस्न जी यहाँ पर badmintal है, गेंद है और देखिए यहाँ पर यह खेल कूद है तो देखो, खेल कूद के अंदर badmintal आएगा, आएगा की नहीं आएगा अब देखो, यहाँ पर गेंद कहा आएगा देखिए दोस्त, मेरे इसाब से न, जो गेंद है वह बाहर आएगा आद देखो, बोड भी इस परकार से किया है लेकिन देखो, बहुत बच्चे ने इसको किस परकार से करेंगे खेल कूद के अंदर badmintal और देखो, यहाँ पर गेंद मतलब वह इस परकार से बनाएंगे लेकिन इसका जो परफिक्ट होगा न वह इस परकार से होगा अब भै क्यूँ, देखिए जो badmintal है न यहाँ देखिए एक परकार का खेल कूद है, ठेक है न लेकिन जो देखिए जो गेंद है न यह खेल का नाम नहीं है यह इसी खेल का समागरी है तो इसलिए गेंद यहाँ पर अलग होगा और badmintal खेल कूद के अंदर होगा ठेक है तो देखिए इसका यहाँ पर एंसवर होने वाला है, option number यहाँ पर D जाएगा, और यही एंसवर बोर्ट के और से दिया भी गया है लेकिन कुछ परसंट बच्चे इसका एंसवर यह मारने वाले हैं ठीक है, अगला प्रस्न देखिए का अगला प्रस्न यह भी easy प्रस्न है देखिए, यह P है इसको लिखा गया है O Q 1 कम 1 पलस U, 1 कम T और 1 पलस B हो गया उसी परकार से A नहीं तो 1 कम M और 1 पलस O हो गया तो finally, देखिए, मुझे यहाँ पर लिखना है L, I, E का तो यहाँ पर होगा L का लिखना है तो 1 कम K और 1 पलस M होगा I का है 1 कम H और 1 पलस J होगा E का 1 कम D और 1 पलस यहाँ पर F होगा तो K, M, H, J, D, F Option नमबर यहाँ पर D जाएगा अगला प्रस्न अगला प्रस्न सभी बच्चे बोतल है देखो, सभी जो बच्चे है यह क्या है यह भाई हो गए बोतल क्लियर कोई बोतल बुधिमान नहीं है यह बुधिमान अलग हो गया बुधिमान देखो, यहाँ पर possibility figure सभी नहीं है clear देखना, conclusion नमबर वन बोतल बुधिमान के बीच अल का case बन दा है देखो, यहाँ पर बोतल है और यहाँ पर बोतल यह बुधिमान है यहाँ पर भाई, non का case बन रहा है इसलिए रॉंग हो गया number two बच्चा बुधिमान देखो, यहाँ पर नौन का case बन रहा है देखो, यह बच्चा है, यह बुधिमान है यहाँ पर भी नौन का case बन रहा है इसलिए यह सही हो गया यानि की conclusion number two right है देखता हूँ मैं यहाँ पे option option होगा phone number अगला प्रशन देखी अगला प्रशन पुछा गया है यह रैंकिंग क्या प्रशन है ठेखा न यह रैंकिंग क्या प्रशन है P Q R S तथा T 5 मित्र है देखी यहाँ पे find करना है कि इन में से किसकी लंबाई और आयू करम सा अधिक्तम और निवन्तम है दिखिए सबसे पहले मैं मानता हूँ कि यह लंबाई का सेड़ी है यह लंबाई का और यह होगा आयू का अब देखिए पहला पॉइंट कहा गया है कि Q की आयू एस से अधिक है दिखिए यहाँ पे यह जो Q है यहाँ A से अधिक है इसका A जह है लेकिन लंबाई R से कम है लेकिन मतलब क्या फर्स पर्सन Q तो Q की जो लंबाई है R से कम है तो यहाँ पे हो गया R अधिक है लंबाई किसका Q से क्लिए उसके बाद P की लंबाई R से अधिक है R से अधिक P का लंबाई हो गया लेकिन T से कम है देखो यहाँ पर T हो गया इस परकार से कोई दिकत नहीं अब आगे आना T की आयू A से अधिक है देखो T की आयू है न वह A से अधिक है अब देखो यहाँ पर T यहाँ पे आ जाएगा यह T देखो यह T यहाँ पे आएगा यह T यहाँ पे आएगा यह fix नहीं है भी टेक है ना आगे आना P की I U A से कम है देखिए A से कम यहाँ पे P हो गया कनफर्म लेकिन लंबाई A से अधिक है लेकिन मतलब क्या P P का जो लंबाई है वह A से क्या आधिक है अब देखो भाई A कहाँ पर आएगा देखिए दोश जो A से है वह A स यहाँ पर भी आ सकता है या A स यहाँ पर भी आ सकता है या A स यहाँ पर भी आ सकता है मतलब यह fix नहीं है अगला point देखिएगा अगला point है कि R की जो लंबाई है वह T से कम है R की लंबाई T से कम है बिल्कुल सही है लेकिन IU Q से अधिक है देखिए Q से अधिक है जो IU है वह R की है देखिए R भई कहा सकता है देखिए R यहाँ पर भी आ सकता है यह R यहाँ पर बेह सकता है मतलब यह भी यहाँ पर fix नहीं है clear अब देखो यहाँ पर प्रस्तम से क्या पुछा गया है कि इन में से किसकी लंबाई और I.U. अधिक्तम निवन्तम लंबाई चाहिए अधिक्तम और I.U. चाहिए निवन्तम देखिए लंबाई यहाँ पर अधिक्तम हो गया 100% fix है T का और I.U. निवन्तम 100% fix है P का तो T और P यहाँ पर उत्तर होगा clear न लेकिन देखिए लंबाई यहाँ पर निवन्तम फिक्स नहीं है और ना ही I.U. अधिक्तम फिक्स है टेक है न तो जड़ी यह पुछ था तो देखिए दोस्त यह निकाल पाना संभव नहीं रहा था लेकिन यहाँ पर पुछा गया है अधिक्तम और निवन्तम इसलिए T और P यहाँ पर यह राइट हो जाएगा देखिए यह दिया गया है अप्सा नमबर यहाँ पर D में अगला प्रश्न अगला प्रश्न पुछा गया है यह मीसिंग नंबर का प्रश्न है देखिए यहाँ पर यह चो में चार से गुणना 24 पलस 2 26 हो गया उसी परकार से 15 तीन में एक से गुणना 3 तीन दू 5 तो 5 एंसर होगा और 5 दिया गया है दोस्त देखे ये प्रस्ण पुशा गया है कोडिंग से और इस परकार का प्रस्ण है लगबग 3-5 सिप्टों में पुशा गया है और ये इंपोर्टेंट भी प्रस्ण है बहुत बच्चे इसमें फ़ज जाते हैं देखे इसमें कुछ नहीं करना होता है इसमें आपको कोडिं common के अनुसार आपको fix करना है देखिए यहाँ पर हमें इसका code निकालना है अब देखिए सबसे पहली बात दोस्बसे पहली बात देखिए इसमें common पहले क्या है देखिए यहाँ पर E है और देखो यहाँ पर E है उसके बाद यहाँ पर RO है और देखो यहाँ पर ro है देखिए जब यहाँ पर ro है और जब यहाँ पर ro है तो देखिए यहाँ पर fix क्या होगा मतलग common यहाँ पर क्या होगा इस side में देखिए इस side में जो common होगा वह percentage और dollar देखिए percentage और dollar तो देखिए ro के लिए code क्या हो गया percentage dollar हो गया अब देखें यहाँ पर common यहाँ पर E है और यहाँ पर भी E है देखो यहाँ पर D है यहाँ पर D है तो E के लिए common क्या हो गया D हो गया तो अब देखो मैं यहाँ से find कर लिया कि REO इसका code क्या मिल गया percentage dollar और यहाँ पर D मिल गया ना बहले आप इसको उल्टा पुल्टा आप लिग सकते हो को हो कोई रिगत नहीं टेकन अस्थान में कोई चेंजिंग आपको कर सकते हो कोई प्रोलम आप नहीं होने वाला है टेक है अगला परस्ण आपके सामने देखिए रहेगा और ये परस्ण बहुत इंपोर्टेंट परस्ण है और इस परकार का परस्ण एंटी पीस एक्जाम में बहुत सिप्टों में ये परस्ण रिपीट हुआ है देखिए यहाँ पर मुझे कोड फिक्स करना पड़ेगा कमन के अनुसार मतलग कमन के अधार पर कोड को फिक्स करेंगे यहाँ पर निकालना है इसका कोड क्या होगा देखिए सबसे पहले यहाँ पर ध्यान से देखिएगा तो देखो यहाँ पर E और यहाँ पर E है देखिए इस सेक्सन में E यहाँ पर कमन है और देखो यहाँ पर D है और यहाँ पर D है तो confirm हो गया कि E का code क्या हो गया D हो गया clear अब देखी उसके बदद यहाँ पर RO है और देखो भाई यहाँ पर RO है और जो common है वह percentage dollar percentage और dollar तो confirm है कि RO का code हो गया percentage dollar हो गया अब देखो भाई मुझे यहाँ पर MA निकालना है अब देखी MA का जो code होगा वो addg rate और U होगा ठेक है न addg rate और यहाँ पर U होगा MA तो इस परकार से MA R E O का MA R E O का जो code यहाँ पर आ गया देखी है क्या आ गया addg rate U percentage और फिर यहाँ पर dollar और देखो यहाँ पर D आ गया और देखो यही code डिया गया है केवल option number यहाँ पर 1 में तो इसलिए यही option यहाँ पर write हो जाएगा तो जब भी इस परकार का प्रसन आपको देखने के मिल जाए एक्जाम में तो आपको इसी type से solve करना होता है अगला प्रसन देखी यह प्रसन पुछा गया है में final 350 में दो सिगुना 700 हो गया और दो पलस यानी की 702 हो गया इसी प्रसन है option नमबर यहाँ पर जाएगा थीरी अगला प्रसन देखी पुछा गया है यह blood relation का प्रसन है देखी यहाँ पर प्रसन कह रहा है जय एंजला का भाई है देखी यहाँ पर यह जय हो गया यह है एंजला के एंजला की यह भाई हो गया अब देखी एंजला के यहाँ पर link fix नहीं होगा क्योंकि देखी एंजला male भी हो सकता है और यह female भी हो सकती है ठेक है न एंजला का बिवा रोस से हुआ है इसका बिवा हो गया है रोस से अब यहाँ पर ये भी कनफर्म नहीं है कि भाई कौन पती है कौन पत्नी है यहाँ पर आगया ना है गेलर रोस के भाई का पुत्र है रोस का भाई कोई है और इसका पुत्र गेलर है येस उसके बाद गुन्थर गेलर के पीता के पीता है देखिए गेलर के पीता ये है और इसके पीता कौन है गुन्थर है तो कन्फर्म है कि रौस का पीता और इसका पीता गुन्थर है अब देखिए यहाँ पर प्रस ने पुछा गया है कि एंजला का गुन्थर से क्या सबंद है यह जो गुंता रहे हुए एंजला को क्या कहेगा अब दीखे यहाँ पर एंशर तो भाई दो आएगा क्योंकि एंजला का link fix नहीं है अब दीखे यहाँ पर पहला एंशर यह आएगा जदी मालों की रॉस यहाँ पर यह मेल होता तो confirm है कि पूत्र का पूत्र की पत्नी यह आता answer और अगला answer दोस्त यह आता जदि रोस यहाँ पर फीमिल होती तो confirm है कि पूत्री की पत्ती देखी दो यहाँ पर answer आएगा लेकिन देखी option में यहाँ पर क्या खेला किया गया है option में कहीं पर भी पूत्री की पत्ती answer नहीं दिया गया है तो देखो option में दिया गया है पूत्र की पत्तनी तो इसलिए answer मार देंगे आँख मुद कर पूत्र की पत्तनी कि लिए अगला प्रस्न है दोस्त यहां से हमारा यह सेट यहां पर इंड हो गया है टेक है ना तो देखो मैं फाइनली दो सेट में complete कर दिया हूं सेट नमबर 122 और सेट नमबर 122 आपको किसे भी प्रस्न में doubt हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं तो जेहेंद वंदे मात्र